आज उनतीस दिसंबर है और हमारे यहाँ एक सप्ताह से तकरीबन सूरज नहीं निकला है और बहुत ज़्यादा धुंध और कोहरा है उत्तरी भारत में। तो इस टाइम पे ये मैन्योर जो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी, वो मैं आप, मैं अपनी वाइन में दे रही थी। तो मैंने सोचा कि मैं अपने वीवर्स के साथ शेयर करूँ, क्योंकि मेरे नोटिफिकेशन में बहुत से वीवर्स की क्वेरी आती है कि उनकी वाइन दो दो तीन तीन साल से कोई फ्लावरिंग नहीं दे रही है। ये जो मैन्योर मैं आपको दिखाऊँगी वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत ही तेज़ fertiliser है। वो ओनली धुंध के टाइम पे ही दिया जाता है, जब हमारे यहाँ कोहरा पड़ता है वाइन पे, तो उस टाइम इस fertiliser को देना चाहिए। नहीं तो ये इतना तेज़ है कि ये हमारे प्लांट्स को, वाइन को जला देगा। तो इसलिए ये मैं आपको बताऊंगी कि ये कौन सा fertiliser है और इसको कैसे देना है, लिक्विड में कैसे देना है और पाउडर की फॉर्म में कैसे देना है, वो सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगी। नहीं तो मैं अपनी अपडेट के साथ आपको वीडियो डालती, पर मुझे पता है कि उसके बाद इस मैन्योर का कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपकी वाइन को वो जला देगा। तो ये मैं जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपडेट से पहले इस वीडियो को। और इसके साथ ही मैं आपको बता दूँ, जो मेरी वीडियो पहले डली हुई हैं वो भी आप ज़रूर देखें, वो चीज़ें भी आप इसको। फ्रेंड्स, ये मैं जो मैन्योर दे रही हूँ ये चिकन मैन्योर है। ये अभी कभी भी आप इसको ओनली खाली मत दें, इसके साथ आप पोटाशियम और कैल्शियम ज़रूर रखें, क्योंकि जो हमारा जो चिकन होता है वो कभी भी यूरिन नहीं निकालता, उसका यूरिन उसकी लेटर में ही आ जाता है। तो उस वजह से इसका जो ये मैन्योर बनता है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बनता है और बहुत ही तेज़ होता है। ये हमारे प्लांट्स को जला भी देता है, इतना तेज़ होता है। इसकी आप चाय बना लें, इसको आप इसके your manure को आप तकरीबन पंद्रह दिन के लिए घोल कर रख दें और उसकी जब चाय बन जाएगी तो उसको आप तकरीबन दो लीटर पानी में, दो लीटर पानी में आप इस को सौ ग्राम की मात्रा से घोलकर आप अपनी वाइन में दें और गुलाब के सभी प्लांट्स में दें। एक मैं आपको यहाँ पे और बात बता दूं, कभी भी आप रूट्स वाले प्लांट्स को इस मैन्योर को कभी मत दें, क्योंकि ये इतना मैन्योर तेज़ होता है कि ये तुम्हारे आपके प्लांट्स को जला देगा। मैं बार-बार आपको बोल रही हूँ, तो इसलिए आप इसको कभी भी रूट्स वाले प्लांट्स में मत दें। और इसके साथ आप पोटाशियम और कैल्शियम की मात्रा रखें ताकि ये अपना असर दे, नहीं तो इसका असर बहुत कम हो जाएगा। और इसमें हाई पोटाशियम जो होता है वो साबुत केले में होता है, सल्फ़र बीन्स और फली नट्स में होते हैं, गुड़ इसके साथ दें ताकि ये सारे सामान को फर्मेंटेशन कर देगा, और मस्टर्ड केक का पानी। ये जो सारी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ, तो आप ये थोड़ी थोड़ी मात्रा में, जैसे चाय की पत्ती की चाय बनाकर देना है, मस्टर्ड केक की चाय, बनाना की, एग शेल की, बीन्स की, नट्स की थोड़ी थोड़ी मात्रा दें और मार्च में यह फ्लावरिंग शुरू कर देगा और इतना फ्लावरिंग देगा कि आप गिन भी नहीं सकते, इतनी बड से भर जाएगा ये। और आपने इसको ऑर्गेनिक ही fertiliser देना है अपने climbing rose में। और इसको, इस मैन्योर को आप गुलाब के दूसरे प्लांट्स में भी डाल सकते हैं, पर मात्रा जो है आपने बहुत ही थोड़ी मात्रा रखनी है, चम्मच के हिसाब से ही रखनी है इसको। और अब मैं आपको अपनी जो मेरे यहाँ वाइन है वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये ऐसे जैसे इसकी बड्स बनी हुई है, इनको आपने काट देना है शार्प। और आप चिकन मैन्योर को एक चम्मच के हिसाब से एक वाइन में दें, आप उससे ज़्यादा मत दें। और ये जो जितने भी मैं आपको fertiliser, ऑर्गेनिक fertiliser बता रही हूँ, ये आपने पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल में सभी fertiliser को दोहराना है, ताकि जो ये चिकन मैन्योर है इसका असर हमारे प्लांट्स को हो। और इसकी आप वाटरिंग भी कर दें और जितने भी आप fertiliser इसमें देंगे वो आपने तकरीबन लिक्विड फॉर्म में ही देने हैं। आप पानी घोल के चाय बना लें उसकी। इस प्लांट को आप, वाइन को आप जितनी धुंध में आप इसको मैन्योर देंगे वो उतनी ही ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा। जब इस प्लांट की आप फ्लावरिंग शुरू हो जाए तो आप नाइट्रोजन को, नाइट्रोजन की मात्रा आप लिमिट में ही दें, ताकि जो हमारा प्लांट है वो एनर्जी पत्तियों को देने की बजाय फ्लावरिंग में और प्लांट्स पर दे। चिकन मैन्योर कभी भी आप अकेले मत दें, उनको आप उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। आप उसमें कैल्शियम और पोटाशियम की मात्रा के साथ दें चिकन में। आप वाइन को पूरी धुंध में, मैं बार बार आपको बता रही हूँ, पूरे धुंध और कोहरे में इस वाइन को जितनी आप मैन्योर दे सकते हैं, चिकन मैन्योर दो बार या तीन बार, बस उससे ज़्यादा नहीं, एक एक चम्मच के हिसाब से आप इसको फीड दें और फिर आप देखेंगे कि आपके यहाँ बहुत अच्छी फ्लावरिंग होगी मार्च के एंड में और वो अगस्त सितंबर तक रहेगी। मेरी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें। और मैं आपको दिखा दूं, जो मैंने पहले वीडियो बनाई हुई है उसमें मैंने दिखाया हुआ कि मैं कैसे चाय की, चाय पत्ती और एगशेल की चाय बना के इन प्लांट्स को देती हूँ और क्या कुछ देती हूँ, वो भी मैं अपने नोटिफिकेशन में आपको दे दूँगी, ताकि आप उसको भी वॉच करें और अपने जो ये वाइन है उसको आप पंद्रह दिन के अंतराल में इसको मैन्योर अच्छी तरह से दें ताकि फ्लावरिंग अच्छी हो। अब मेरी आप वाइन देख रहे हैं इस टाइम पूरे ग्रोथ पर है।
पूरा इसका ग्रोथ पीरियड है और मैं आपको टाइम टू टाइम जब ये बडिंग करेगा और फ्लावरिंग करेगा तो उस टाइम भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं उस टाइम इसको कौन सी हल्की सी खुराक दूँगी। मेरी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स।